Hello Friends, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में। आज बनाएंगे डोरमैट और इस ट्रिक से आप doormat, फ्लोर मैट, कारपेट कुछ भी बना सकते हो। मैंने सर्कल में बनाया, आप किसी भी शेप में बनाइए। मैंने पुराने लोवर का यूज़ किया है, आप चाहो तो कोई भी होजरी के कपड़े जो कॉटन होजरी आते हैं उसको यूज़ कर सकते हो। मैंने इसको वाटर प्रूफ और वॉशेबल बनाया है, बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट। चलिए इसको बनाना सीखते हैं। तो सिर्फ एक ट्रिक सीखनी है आपको, तो प्लीज़ वीडियो को स्किप मत करिएगा, आपको बहुत पसंद आएगा। मैंने वाटरप्रूफ बनाने के लिए इसमें लिया है राइस बैग। राइस बैग, आटा बैग, कोई भी प्लास्टिक शीट वाली जो बैग्स होते हैं उसको आप ले लीजिए। फोर लेयर में मैंने फोल्ड कर लिया है, देखिए ओपन साइड है इसकी, फोल्डेड साइड मेरी तरफ है और इस पर मैं निशान लगाऊंगी। तो ये मैंने लिया है नाइन इंच। तो देखिए इंची टेप फिक्स रखा है एक साइड और घुमा घुमा कर हमें नाइन इंच पर निशान लगाना है। तो नाइन इंच का रेडियस लेके मैंने निशान लगा लिया। इस निशान को आपस में मैच करा लेंगे और इसी निशान पे इसे कट करेंगे। ये मैंने कट कर लिया। तो देखिए ये हमारा नाइन इंच का रेडियस लेके जो मैंने बनाया था सर्कल बन गया है, बड़े साइज़ में बना है। अब मैंने ली है ये पुरानी लोवर। तो ये जो लोवर है बहुत पुरानी है, इसकी इलास्टिक वगैरह सब ख़राब हो चुकी है, किसी भी काम की नहीं है अब। तो जो ये मोटा वाला पार्ट है ना, जिसमें मार्जिन है सिलाई वाला और पाइपिंग लगी है, इसको निकाल देंगे। और मैंने यहाँ पे देखिए डबल फोल्ड में कपड़ा है, 3.5 इंच की पट्टियाँ लंबी लंबी कट कर ली हैं।
तो इस पूरे डोरमैट
को बनाने के लिए प्लीज़ आप वीडियो को स्किप मत करिएगा, आपको कुछ ना कुछ नया सीखने को मिलेगा। देखिए 3.5 इंच की पट्टी ली है मैंने। तो जब भी हम डोरमेट बनाते हैं ना, लंबी लंबी स्ट्रिप मिलती है और सिलते जाओ तो बहुत अच्छा लगता है, पर जब मशीन से हटा के स्ट्रिप को ज्वाइन करो तो थोड़ा सा दिक्कत या झंझट का काम लगता है। तो इसमें आपको स्ट्रिप को ज्वाइंट भी नहीं करना पड़ेगा। तो हर वीडियो में कुछ ना कुछ नया सीखने को मिलता है। चलिए मशीन पे चलते हैं। देखिए यहाँ पे सर्कल पे मैं इस तरीके से इसको स्ट्रिप को फोल्ड कर ली हूँ। 3.5 इंच की जो मैंने पट्टी ली थी स्ट्रेट में ही। अब आप सोचोगे राउंड में बेस कट किया है और पट्टी स्ट्रेट है तो कैसे स्टिच होगी। आप सिंपली इसको बहुत खींच के नहीं, सिर्फ राउंड में हल्का हल्का करते हुए सिलाई कर लीजिए। फोल्डेड साइड देखिए बाहर की तरफ रहेगा और जो कपड़े की जो रफ साइड होगी वो अंदर की तरफ रहेगी। तो उसी पे सिंगल फुट का गैप लेते हम इस तरीके से सिलाई करेंगे। तो पूरे पे हमें सिलाई लगाना है। तो देखिए कपड़े की पट्टी को ऐसे फोल्ड कर लेना है। फोल्डेड साइड जो रहेगी वो हमारी बाहर की तरफ रहेगी, जो सर्कल का बाहर वाला साइड है वहाँ रहेगी, और जो रफ साइड है वो अंदर की तरफ रहेगी। नेक्स्ट पट्टी जोड़ेंगे तो वो मार्जिन भी हमारा दबता जाएगा सिलाई में। देखिए बिल्कुल साइड में आ चुके हैं कॉर्नर पे। अब क्या करना है, देखिए आप मशीन से हटा के पट्टी को जोड़ते हैं, ऐसा बिल्कुल नहीं है। आप पट्टी को फोल्ड कर लीजिए और उसी के अंदर इंसर्ट कर लीजिए दूसरी पट्टी को, बस सिलाई लगा लीजिए। तो इस तरीके से जो हम पट्टी को अलग से स्टिच करते हैं ना, वो झंझट भी ख़त्म हो जाएगा। तो जहाँ तक अब ये पट्टी है इसको स्टिच कर लीजिए। फिर जब पट्टी हमारी ख़त्म हो जाएगी तो दूसरी पट्टी को सेम तरीके से हम ज्वाइन कर लेंगे।
ये देखिए लास्ट में आ चुके हैं, फिर से मैंने पट्टी ले ली है। पहली वाली पट्टी को फोल्ड कर लीजिए या बाद वाली पट्टी, किसी एक पट्टी को फोल्ड कर लीजिए और एक दूसरे के अंदर इंसर्ट करा लीजिए। तो आपको कहीं से भी कुछ भी दिखाई नहीं देगा कि सिलाई कहाँ लगी है और कपड़ा भी आपका एक बार में स्टिच हो जाएगा, खुलेगा भी नहीं, सिलाई के बाद भी नहीं खुलेगा। और देखिए इस तरीके से जहाँ से शुरू किया था उस पट्टी को पहले दबा लीजिए, सिलाई में दब जाना चाहिए। इसके बाद फिर से आपको मशीन से हटाना ही नहीं है। थोड़ा सा नीचे की तरफ कर लीजिए, जो रफ साइड वाला मार्जिन था वो आपकी दूसरी जो पट्टी स्टार्ट होगी ना फोल्डेड साइड, उसके ऊपर आ जाएगी। तो हमारा जो सिलाई वाला मार्जिन है वो भी दबता जाएगा। इस तरीके से आपको पट्टी को ज्वाइन करते जाना है और स्टिच करते जाना है। तो ये झंझट का काम भी खत्म हो चुका, जो स्ट्रिप को आपको अलग से ज्वाइन करना रहेगा बार बार, वो भी नहीं करना पड़ेगा और बहुत कम समय में आपका डोरमेट कंप्लीट हो जाएगा। देखिए दूसरी पट्टी ली है तो ये लाइट ग्रे कलर है, तो इससे आपको समझ में आ रहा होगा, अच्छे से कैप्चर भी हो रहा होगा कैमरे में। देखिए पट्टी को मैंने फोल्ड कर लिया, अंदर इंसर्ट करा ली एक दूसरे के और देखिए इस तरीके से फोल्ड करके हमें सिलाई लगाना है। तो पट्टी को आपको बहुत नहीं खींचना क्योंकि पट्टी हमारी स्ट्रेट पट्टी है और राउंड में हमारा बेस है, तो सिंपली हमें सिलाई लगानी है। बस सिलाई लगाते जाइए और इस पूरे को फिल कर लेना है। तो आप सिर्फ इसको एक लोअर का यूज़ करके बना सकते हो। मैंने थोड़ा कलर कॉम्बिनेशन में बनाया इसलिए दो दो का यूज़ किया, मतलब एक ब्लैक लेगी का यूज़ किया है और ग्रे कलर की तो लोअर ही थी और इससे हमारा बहुत ही खूबसूरत सा डोरमेट कंप्लीट हो जाएगा। बस इसी तरीके से ग्रे वाला पोर्शन जो है हमें फिल कर लेना है। इसके बाद हम ब्लैक को फिल करेंगे। देखिए इस तरीके से मैंने ग्रे को फिल कर लिया है, ब्लैक वाली पट्टी को भी उसी में बस हमें स्टार्ट करना है। पट्टी जहाँ ख़त्म होती है वहाँ आपको कलरफुल बनाना है तो आप कलरफुल पट्टी ऐड करते जाइए तो आपका कलरफुल बन जाएगा। पूरा मैंने फिल कर लिया, कुछ भी नहीं था, बहुत सिंपल है। पूरा फिल कर लिया। देखिए वाटर प्रूफ भी है क्योंकि पीछे राइस बैग लगा है। अब आपको इस तरीके से कट करना है। जो ये उठा वाला पार्ट है इस पर छोटे छोटे कट्स लगाने हैं तो एक ये पैटर्न बन जाएगा। आप चाहो तो कट लगाओ, वरना ये ऑप्शनल है, आप बिना कट लगाए भी उसको यूज़ कर सकते हो। बिना कट लगाए भी बहुत डिसेंट लग रहा है और अगर आप कट लगा लोगे तो भी बहुत अच्छा लग रहा है। दोनों तरीके से अच्छा लगेगा। तो अगर आप कट लगा लोगे तो इसमें लुक जो है बिल्कुल रेडीमेड वाला आ जाएगा। और जैसे बेस मेरा राउंड में है, पट्टी मैंने स्ट्रेट ली तो हल्का सा उठा उठा दिख रहा है, ये भी एक डिज़ाइन ही है, कुछ भी बन रहा है तो डिज़ाइन ही है, वो कट जाएगा इस तरीके से तो फ्लैट हो जाएगा, मतलब फिर उठा उठा सा भी नहीं दिखेगा कट लगाने पे। तो इस तरीके से हमारा ये पूरा लुक आ जाएगा डोरमैट का। तो बहुत खूबसूरत बिल्कुल रेडीमेड स्टाइल में हो गया है, कलर कॉम्बिनेशन से भी रेडीमेड स्टाइल में हो गया क्योंकि ज़्यादातर जो डोरमैट्स होते हैं ब्लैक और ग्रे के कॉम्बिनेशन में आते हैं। तो बहुत खूबसूरत लग रहा है। देखिए इस तरीके से कट्स लगाने के बाद सिर्फ आपको कट्स लगाने हैं। तो छोटा वाला जो ये थ्रेड कटर होता है ना, इससे बहुत ईजिली लग जाता है क्योंकि बहुत लाइट वेट भी रहता है और अगर आप बड़ी वाली सीजर से लगाते हो तो आप थोड़ा सा थक जाते हो, तो इससे बहुत फटाफट से मेरी सारी कटिंग हो चुकी।
तो इस तरीके से हमें कट लगाना है। देखिए हमारा डोरमेट जो है बिल्कुल कंप्लीट हो चुका है, बहुत ही प्यारा लग रहा है, खूबसूरत, बिल्कुल रेडीमेड स्टाइल में है, वाटरप्रूफ भी है और वॉशेबल भी है। तो वॉश भी कर सकते हैं और इसमें पानी वगैरह गिरेगा तो, तो भी जो फैलेगा नहीं, क्योंकि मैंने नीचे जो प्लास्टिक शीट लगाई है राइस बैग, बहुत ही प्यारा। देखिए पैर पोंछने पे भी कुछ भी पैटर्न इसका ख़राब नहीं हो रहा, जैसा है वैसा ही है। तो इस डोरमेट को आप किसी भी शेप में, किसी भी साइज़ में बना सकते हो। ये बिल्कुल परफेक्ट साइज़ में बना है जो डोरमेट का साइज़ होता है, और वॉशेबल भी है, वाटरप्रूफ भी है। तो ये सिंपल सा आइडिया I hope आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आ जाए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। जल्दी मिलते हैं एक और यूज़फुल वीडियो के साथ। Thank you.